हलो दोस्तों, रोचक मिश्ट्री में आपका स्वाकत है दुनिया में हजारों साल पुराने कई धाचे ऐसे हैं जिनकी उत्पत्ति या निर्माड के बारे में किसी भी पुराता तुब इसे सब के इतियास कर या पग्यानिक के पास जवाब नहीं है ये स्ट्रक्चर आज भी मानों के थे सबसे बड़े पिलस में बने हुए है इन स्थानों के बारे में कई वर्षों तक या जानने की कोशीश की गई कि इनने किस ने बनवाया होगा क्यों बनवाया होगा या इसका उप योग किस के लिए किया जाता था ऐसे ही तमाम सवालों के जवाब आज भी हमारे पास नहीं है हम आपको यह ऐसे पांच रहसमा इस्ट्रक्चर के बारे में आज जनकारी देने वाले हैं मेक्सिको का टिया टियुवाकन सहर मेक्सिको सिटी के ठीक बाहरे इलाके में टिया टियुवाकन इस्तित है लब्लाक्ट मैं मध्यूग मनना झायता जह मंना था कि इसके बारे में कूछ भी उपलत नहीं है फिर भी एस्ट्रक्षर आज भी रहसे बना हुआ है इस बस्ती को देखकर अन्मान लगाया जा सकता है कि यहां 25,000 लोग रहते होंगे इसका निर्माड अर्बन ग्रीड सिस्टम के तरह हुआ है जिस तरह निवार का हुआ है यहां एक पिरामिट के अंदर जितनी भी हड़ियां मिली है उसे पदा चलता है कि बड़ी संक्या में यहां इंसानों का परिदान गहा होगा और जरक ओएसिस वेल बिटेन की रॉयल एयर फोर्स के पाइलट मैटलेंड ने 1927 में जब उडान भरे थे तब उन्होंने पहिये के समान 82 फिर्ट से 233 फिर्ट व्यास की यह सैकड़ अकृतिया देखी थी यह बिची तर आकृतिया सीरिया से लेकर जार्डन और सौधी अरब के आगे तक फैल हुई है यह सारी आकृतिया पत्थरों से बनी हुई है जितीले इलाके में इन आकृतियों के बारे में पुरात्त वर्ग्यानिकों का कहना है कि 2000 वर्स से अधिक पुरानी है लेकिन इने किस ने बनाया और क्यों बनाया इसका जवाब आड़ भी किसी के पास नहीं है ऐसे में कई सवाल भी उड़ते हैं कि क्या जमीन पर यह काम किसी देट तेका है या इलियन के लिए बनाया गया लांच पैड है हाली में बग्यानिकों ने इन अक्रेपियों के 45,000 एरियल पोट पत्रों से बनी हुई है और इसमें 230 फीट ब्यास की आकरिती बनी हुए जिसकी उचाई 49 फीट है यह स्टोन हेंज से दोगनी बड़ी और फिल टावा से च्छा गुना अधिक वजन वाली यह विसाल और प्राचीन सत्वा समुद्रिक की लेकिन इसका प्राकृतिक तरीके स निर्माण नहीं हुआ है इस चट्टन के बारे में यह भी माना जा रहा है कि पासीन यूग में इसका निर्माण किया गया होगा बग्यानिकों के कहाना है कि यह 2000 वर्स से लेकर 12000 वर्स पुरानी हो सकती है बूतिया सहर 9 मडोल टेम वेन दिट के पास यह 1000 वर्स पुराने खंडहर बसती है यहां पास पुर्स ही लोग रहते हैं जो 9 मडोल से बुरी तरह भैबीत है यह यहां जाने से भी इनकार करते हैं माना जाता है कि यह अभी साफित जगह है यहां आस पास आपको एक यह जिस्तरा या अन्य चीजी भी नहीं मिलेंगे इस जगह के बारे में अभी सही जानकारी नहीं है यहां दोसो एक एकड़ में एक हजार से अधिक मानो निर्मित दूप है यह आठ लाग टन बिल्डिंग मैटेरियल से बने हुए हैं इनमें से तो एक का वजन ही पचास टन है यह चारो तरफ से पानी से गिरे हुए है और क्यों लाजिस्ट का मा तर एक गुलाकार मैदान दिखाई दे रहा है इसका ब्याद दो सब पचास फीट है इसे प्राचीन बैद साला माना जा रहा है जर्मिनी के पूरा तत्वीदों ने 11 साल यहां सुध किया लेकिन उन्हें इसके बारे में सही जनकारी नहीं मिली उनके अनुसार यह बैद साल साथ हजाल साल पुरानी है 2004 से 2005 में गोसिक सरकल को लकडियों के द्वारा पुनब बनाया गया तता 21 दिसंबर 2005 में इसे जनता के लिए पुनब खुल दिया गया और भी रोचब जनकारे के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक सेर करना ना भूले थैंक यू